हेलो फ्रेंड्स, मैं मनदीप स्वागत करती हूँ आप सभी का अपने चैनल पर। फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में 34 साइज़ का डीप नेक पर बैक नेक डिज़ाइन मैं आप लोगों के साथ शेयर करूँगी। तो देखिए, मेरा मेन फैब्रिक है और ये अस्तर का कपड़ा है। तो मैं यहाँ पर 34 साइज़ का ब्लाउज़ बना रही हूँ। इस डिज़ाइन को बनाने के लिए आप अपने साइज़ के अकॉर्डिंग डीप नेक का मेजरमेंट लीजिएगा। तो चलिए कटिंग शुरू करते हैं। सबसे पहले हमने कपड़े को अपनी तरफ फोल्ड करके रखा है और टोटल लंबाई लेंगे यहाँ पर। तो जितनी भी आपको लेंथ तैयार रखनी है उसमें एक इंच मार्जिन का प्लस करके लीजिएगा। मैंने यहाँ पर टोटल लंबाई रखी है चौदह इंच। टोटल लंबाई चौदह इंच ली है और तेरह इंच लंबाई मुझे इसकी तैयार रखनी है। डीप नेक के अकॉर्डिंग शोल्डर का मेजरमेंट मैंने पाँच इंच रखा है। आर्म होल लिए हैं साढ़े पाँच इंच। इस तरीके से शोल्डर और आर्म होल की लाइन मैंने यहाँ पर बना ली है। अब हमें चेस्ट का चौथा भाग यहाँ पर लेना है। चेस्ट का चौथा भाग होगा साढ़े आठ इंच। डेढ़ इंच का एक्स्ट्रा रख रही हूँ मैं मार्जिन। मार्जिन आप चाहें तो दो इंच का भी ले सकते हैं। आधा इंच बाहर की तरफ लेते हुए तिरछी लाइन बनाएंगे और बाहर वाली लाइन से ही आर्म होल की गोलाई कर देंगे इस तरीके से। अब हमने कमर का मेजरमेंट लेना है। कमर है अट्ठाईस इंच, उसका चौथा भाग होगा सात इंच। डेढ़ इंच एक्स्ट्रा मार्जिन और एक इंच एक्स्ट्रा और लिया है मैंने कमर की प्लेट्स के लिए। मार्किंग पूरी करने के बाद हमने इसे कटिंग कर लेना है और मेन कपड़े पर इसके कटिंग कर लेंगे कपड़े को रखकर। ये बैक पार्ट कटिंग हो गया है। अब हमने मेन फैब्रिक लेना है, उसके ऊपर इसे रखकर कटिंग कर लेना है। ये देखिए, मेन कपड़े पर भी मैंने इसकी कटिंग कर ली है। और अब हम लेंगे गले का मेज़रमेंट। अगर आप बड़े साइज़ में बना रहे हैं तो ढाई इंच तक गले की चौड़ाई रख सकते हैं। और मैंने यहाँ पर ढाई इंच ही लिए क्योंकि मुझे इसका नेक ब्रॉड रखना है। अगर आप कम ब्रॉड पहनते तो दो सवा दो इंच भी आप ले सकते हैं। नीचे से नेक विड्थ रखी है मैंने यहाँ पर तीन इंच की, ऊपर से रखी है ढाई इंच की। और स्क्वायर एक बॉक्स बना लेंगे। इसका जो गला है वो चौकोर ही है, तो इसी तरीके से इसे कट कर लेंगे। मैं यहाँ पर पेपर पेस्टिंग का यूज़ कर रही हूँ इसे बनाने के लिए। अगर आपके पास नहीं होता है तो सिंपल आप सिलाई लगाकर पलट लीजिएगा गले को। और अब मैंने पेपर पेस्टिंग को डबल फोल्ड करके नीचे की तरफ रख लिया है। एज it is marking कर देंगे और बाहर की तरफ से एक इंच पेपर पेस्टिंग को बढ़ाकर कट कर लेंगे। अस्तर का एक्स्ट्रा कपड़ा लेना है, उसके ऊपर मैं इसे अटैच करूँगी क्योंकि मेन फैब्रिक जो है वो थोड़ा पतला है, पेपर पेस्टिंग दिखेगा, इसलिए मैंने अलग से कपड़ा यहाँ पर लिया हुआ है। अच्छे से हमने यहाँ पर पिन लगा देनी है। और अब हम करेंगे इसकी सिलाई। तो सबसे पहले गले पर सिलाई लगाएंगे यहाँ पर हम इस तरीके से। मैंने यहाँ पर गले पर सिलाई लगाई है सबसे पहले।
अब पिन निकाल के एक बार हाथ से फिनिशिंग दे देंगे। इसके बाद हम बाहर की तरफ से सिलाई लगाएंगे। चारों तरफ से सिलाई लगाने के बाद जितना भी एक्स्ट्रा कपड़ा निकल रहा है बाहर की तरफ उसे कटिंग करके निकाल देंगे और यहाँ पर फिनिशिंग कर देंगे। हमेशा मेन कपड़ा जो है वो थोड़ा बढ़ाकर ही कट करना चाहिए ताकि सिलते समय कोई भी इसमें परेशानी ना हो आपको। ये देखिए मैंने सारा एक्स्ट्रा कपड़ा यहाँ पर कटिंग करके निकाल दिया है। ये देखिए बैक पार्ट हमारा इस तरीके से आ जाएगा और अब इसका गला तैयार करना है। तो एक्स्ट्रा कपड़े को मैंने यहाँ पर बीच में से जोड़ लिया है, दो पीस थे और अब इसके ऊपर पेपर पेस्टिंग रख लेंगे, चारों तरफ से इसकी सिलाई कर देंगे। अब मैं इसका एक्स्ट्रा कपड़ा कटिंग करके निकाल रही हूँ। साइड में मैंने उतना ही कपड़ा रखा है जितना कि मुझे फोल्ड करना है। छोटे छोटे कट यहाँ पर लगा लेने हैं हमें। अब हमने साइड से फैब्रिक को फोल्ड कर लेना है इस तरीके से। ये देखिए मैंने फैब्रिक को फोल्ड कर दिया है यहाँ पर और अब मैं ले रही हूँ यहाँ पर अपना बैक पार्ट। नीचे पेपर पेस्टिंग वाले भाग को रखा है और बैक पार्ट को मैंने इसके ऊपर रखते हुए पिन लगा दी है ताकि हम स्टिचिंग अच्छे से कर पाएँ इसकी। दोनों तरफ से बराबर करते हुए ही आपको सिलाई लगानी है। पहले आप चेक कर लें बराबर है या नहीं। इसके बाद हमने एक पैर का मार्जिन कवर करते हुए अच्छे से फिनिशिंग के साथ सिलाई लगा लेनी है पूरे ही नेक के ऊपर। सिलाई लगाने के बाद हमने एक्स्ट्रा एक्स्ट्रा जितना भी कपड़ा है उसे कटिंग करके निकाल देना है और छोटे छोटे कट यहाँ पर लगा लेंगे। जो कॉर्नर है वहाँ पर अच्छे से कट लगाएंगे। अब देखिए कट लगाने के बाद हमने इस तरीके से सिलाई लगानी है यहाँ पर एक कॉर्नर की। नीचे से मार्जिन भी गले की तरफ रहेगा और गले की पट्टी जो है वो इस तरफ रखेंगे और एक कॉर्नर की सिलाई लगा देंगे। इससे गला जो है वो बहुत ही फिनिशिंग के साथ बनता है। ये देखिए मैंने सिलाई लगा दी है। अब ये बहुत ही आसानी से अंदर की तरफ फोल्ड हो जाएगा और इसमें अच्छी फिनिशिंग भी आ जाएगी। बाद में आप पट्टी के ऊपर तुरपाई ज़रूर कीजिएगा। अब हमने एक सिलाई ऊपर फिनिशिंग के साथ लगा देनी है।
ये देखिए, इस तरीके से मैंने यहाँ पर फिनिशिंग की सिलाई लगा ली है नेक के ऊपर। अब हमने सेंटर में एक छोटा कट लगाना है इस तरीके से और सेंटर से कपड़े को फोल्ड करेंगे। चार इंच की लंबाई में प्लेट्स लगा लेंगे। दोनों तरफ हमें इसी तरीके से प्लेट्स लगा लेनी है। ये देखिए, प्लेट्स लगाने के बाद हमने नीचे की तरफ कमर पट्टी अटैच कर लेनी है। कमर पट्टी को मैंने एक तरफ से फोल्ड कर लिया है। इसके बाद हमने नीचे से आधा इंच का मार्जिन कवर करते हुए इस पर सिलाई लगा लेनी है इस तरीके से। अब हमने पट्टी को एक सिलाई इस तरफ करते हुए लगा लेनी है। अब हम पट्टी को अंदर की तरफ फोल्ड कर लेंगे और एक सिलाई ऊपर फिनिशिंग के साथ लगा लेंगे। तो इतना भाग हमारा कंप्लीट हो गया है। अब इसका डिज़ाइन तैयार करना है हमें। डिज़ाइन तैयार करने के लिए ये देखिए मैंने एक पट्टी ली है फ्रिल बनाने के लिए, जिसकी चौड़ाई है साढ़े तीन इंच की, थ्री पॉइंट फाइव इंच की, और यहाँ पर हमें पूरी ही पट्टी पर प्लेट्स डाल लेनी है। तो इस तरीके से देखिए हम यहाँ पर प्लेट्स लगाएंगे। प्लेट्स हमारी एक जैसी ही आनी चाहिए। ये देखिए फ्रिल की जो लंबाई है वो आप कम से कम दो से ढाई मीटर की लीजिएगा, क्योंकि ये जो फ्रिल, जब हम इसमें फ्रिल डालते हैं तो हमारा जो पैटर्न है वो बहुत ही छोटा हो जाता है। इसके बाद देखिए सिलाई के थोड़ी दूरी पे मैं कपड़े को कट कर रही हूँ ताकि अच्छी फिनिशिंग इसमें आ जाए। एक्स्ट्रा जितना भी कपड़ा था मैंने उसे कटिंग करके फिनिशिंग दे दी है। अब इसे नेक के ऊपर लगाएंगे। तो देखिए इस तरीके से हमें बिल्कुल गले के पास से इसे अटैच कर लेना है, बिल्कुल सीधा अटैच करेंगे और नीचे से एक्स्ट्रा जो फ्रिल है उसे कटिंग करके नीचे ही फोल्ड कर लेंगे हम। अंदर की तरफ इसे फोल्ड कर देना है। ये देखिए एक तरफ से मैंने फ्रिल को अटैच कर लिया है। अब मैं इसके दूसरे भाग पर अटैच कर रही हूँ इसे। गले की दूसरी तरफ भी मैंने इसे इसी तरीके से अटैच कर दिया है और लास्ट में इसे कटिंग करके अंदर की तरफ फोल्ड कर दिया है। तो फ्रिल को अटैच करने के बाद अब देखिए हमें क्या करना है। यहाँ पर हम लेस अटैच करेंगे और बेल्ट बनाएंगे। बेल्ट बनाने के लिए देखिए मैंने जो फैब्रिक लिया हुआ है इसकी जो चौड़ाई है वो साढ़े सात इंच पर रखी है, लंबाई जो है वो रखी है मैंने बाईस इंच। तो आप अपनी पसंद से लंबाई और इसकी चौड़ाई रख सकते हैं। अगर आप चाहें तो कंट्रास्ट कपड़ा भी ले सकते हैं, अलग से दूसरे कलर का फैब्रिक भी ले सकते हैं अगर आपके पास फैब्रिक नहीं होता है ज़्यादा तो। अब देखिए नीचे से हमें थोड़ा सा तिरछा लेते हुए इस तरीके से बेल्ट को फोल्ड कर देना है। मैंने यहाँ पर थोड़ा ब्रॉड करके लिया है, अगर आप चाहें तो थोड़ा पतला भी बना सकते हैं ब्रेड बेल्ट को। अब इस बेल्ट को हमने पलट के सीधा कर लेना है और इसे अच्छे से फिनिशिंग दे देनी है।
ये देखिए, कोई भी नोक वाली चीज़ से आप इसके कॉर्नर ज़रूर निकाल लें यहाँ पर अच्छे से। अब जो दूसरा बेल्ट है वो भी मैं इसी तरीके से तैयार कर लूँगी। ये देखिए, दोनों बेल्ट मैंने इसी तरीके से तैयार कर लिए हैं। अब हम इसे लगा लेंगे यहाँ पर। नेक के नीचे हमें इसे इस तरीके से अटैच कर लेना है दोनों ही तरफ अच्छे से पका करते हुए यहाँ पर इसे सिल लेंगे। ये देखिए, यहाँ पर हमने इसे अटैच कर लिया है। अब मैं इसके ऊपर लगा रही हूँ लेस। तो लेस आप अपनी पसंद से लगा सकते हैं और अगर आप इसे विदाउट लेस रखना चाहते हैं तो यहाँ पर आप तिरछी पट्टी बनाकर लगा सकते हैं। जैसे हम अपने ब्लाउज़ के लिए डोरी बनाते हैं उसी तरीके से आप यहाँ पर चौड़ी पट्टी बनाकर क्रॉस में पट्टी लेकर इस यहाँ पर इसे अटैच कर सकते हैं। और जैसे कि स्क्वायर नेक है तो आप सीधी पट्टी बनाकर भी यहाँ पर लगा सकते हैं अगर आपको लेस अटैच नहीं करनी है। मैंने यहाँ पर लेस लगा दिया है ताकि इसके ऊपर फिनिशिंग आ जाए। और अब मैं इसी तरीके से दूसरी तरफ भी लेस को अटैच कर रही हूँ। ये देखिए, अच्छे से हमने यहाँ पर दो सिलाइयाँ लगा देनी है। तो ये पैटर्न हमारा इस तरीके से आ जाएगा यहाँ पर। इसके बाद आप चाहें तो इसे इस तरीके से रखते हुए फिक्स कर सकते हैं या फिर आप यहाँ पर नॉट लगा सकते हैं। मैं इसे सिंपल इस तरीके से बांधने वाला पैटर्न रख रही हूँ। तो इस तरीके से हमें इसकी नॉट लगा लेनी है। और अब मैं ऊपर की तरफ डोरी अटैच करूँगी यहाँ पर। ये देखिए, मैंने यहाँ पर डोरी तैयार करके रखी है और ऊपर से डेढ़ इंच का गैप छोड़ते हुए डेढ़ से दो इंच का हमने डोरी को पक्का कर लेना है। सेम इसी तरीके से हमने दूसरी तरफ भी डोरी को लगा लेना है और ये डिज़ाइन हमारा बनके कंप्लीट हो गया है। इस तरीके से डोरी को बांध लेंगे और नीचे की तरफ बेल्ट को भी बांध लेंगे। अगर आप बांधना नहीं चाहते हैं तो इसे आप सिलाई लगाकर भी अटैच कर सकते हैं। ये देखिए, इस तरीके से यहाँ पर मैंने अच्छे से यहाँ पर नॉट लगा दी है। डिज़ाइन भी दिख रहा है और पैटर्न जो है वो सुंदर दिख रहा है। तो ये डिज़ाइन कंप्लीट हो गया है। तो फ्रेंड्स, आपको आज का मेरा डिज़ाइन कैसा लगा है मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। धन्यवाद।